Hello friends, knowledge runner में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यह बात सच है कि बचपन तो सभी का एक जैसा ही होता है, परंतु बड़े होने पर मनुष्य की आदत ही उसे सफल या असफल बना देता है। जीतने वाले जन्म से ही विजेता नहीं होते, बल्कि उन्हें भी सफलता और कामयाबी पाने के लिए संघर्ष करना पड़ता है, तभी वे विजेता कहलाते हैं। तो दोस्तों, अमेरिका के फेमस एक्टर, डायरेक्टर एवं मनोरंजन की दुनिया के बादशाह माने जाने वाले वॉल्ट डिज्नी, जिन्होंने लाखों बच्चों के बचपन को मज़ेदार और खूबसूरत बनाया, जिन्होंने मिक्की माउस जैसे कार्टून फिल्में बनाई, उनसे एक बार एक बच्चे ने प्रश्न किया। बच्चे ने पूछा, मैं जानता हूँ आप एक महान व्यक्ति हैं, आपकी बुद्धिमत्ता का लोहा सारी दुनिया मानती है, मैं आपसे आपकी सफलता का राज जानना चाहता हूँ। वॉल्ट डिज्नी ने बच्चे की तरफ गौर से देखा और गंभीर स्वर में उन्होंने मुस्कुराकर जवाब दिया। उन्होंने कहा, मैंने इस संबंध में बहुत सोचा है। अब मैं अपनी सफलता का रहस्य इन चार शब्दों में कहना चाहता हूँ। Think, believe, dream and dare. Think means सोचें। सोचें कि आप यह क्यों करना चाहते हैं, आप अपने जीवन में क्या पाना चाहते हैं। अपना लक्ष्य, अपनी इच्छाओं को तय करें। बिलीव, बिलीव मीन्स विश्वास करें। स्वयं में विश्वास करें एवं इस विश्वास के साथ अपने लक्ष्य की प्राप्ति की दिशा में प्रयत्न करें। ड्रीम, ड्रीम मीन्स सपने देखें। अपने लक्ष्य की पूर्ति हेतु सपना देखना और उन सपने को पूर्ति करने के लिए अपनी सारी शक्ति और क्षमताओं को झोंक देना, यही सच्चा सपना है। डेयर, डेयर मीन्स साहस। अपने सपनों को पूर्ति करने के लिए पर्याप्त साहसी बने और उन्हें पूरा करने के लिए अपना सर्वस्व समर्पित कर दें। पूर्ण समर्पण, निष्ठा और लगन के साथ अपने लक्ष्य की पूर्ति करें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में जीतने वालों की दस आदत के बारे में जानेंगे, जो निश्चित ही आपको जीतने में मदद करेंगे। पहला, जीतने वाला तब तक कोशिश करता रहता है जब तक वह पूर्ण समाधान प्राप्त नहीं कर लेता। दूसरा, जीतने वाले को अपने आप पर पूर्ण विश्वास रहता है कि वह कितना भी मुश्किल काम हो उसे पूर्ण करके ही रहेगा, इसलिए वह हमेशा यही कहता है कि यह काम किया जा सकता है। तीसरा, जीतने वाला एक काम पूरा होते ही दूसरा और दूसरा काम पूरा होते ही तीसरे काम को शुरू करने की सोचता है, जिससे उसके पास कुछ न कुछ कार्यक्रम हमेशा रहता है।
चौथा, जीतने वाला किसी भी काम को पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करता है, इसलिए वह कभी भी कितना भी मुश्किल काम को कहता है, मैं यह काम कर सकता हूँ। पांचवा, अपनी गलती मान लेना ही एक विजेता की सही पहचान होती है, इसलिए जब भी कोई काम पूर्ण नहीं हो पाता या उसमें छोटी मोटी गलती हो जाती है तो उसे वह कहता है, मैं गलत था और यह गलती मुझसे हुई है। छठवां है, वही व्यक्ति विजेता होता है जो अपने दिए गए वचन को पूर्ण करता है और वह तब तक नहीं रुकता जब तक उसके द्वारा किए गए कार्य में सफलता हासिल न हो जाए। सातवां, जीतने वाले की आंखों में कामयाबी के सपने होते हैं, क्योंकि वह हर कार्य को ऐसा समर्पित होकर करता है जब तक कामयाबी उसके कदमों को चूम न ले। आठवां, जीतने वाला कभी चुपचाप शांत होकर नहीं बैठता, वह हर काम को करने के लिए नए नए तरकीब सोचता रहता है। वह मन में सिर्फ यही सोचता रहता है कि मुझे कुछ करना है। नौवां है, जीतने वाला हर मुश्किल घड़ी में कामयाबी का रास्ता ढूंढता है। वह हमेशा संभावनाओं को देखता है, सफलता का रास्ता खुद ब खुद निकल कर आ जाता है। दसवां, जीतने वाले बीते हुए कल या आज में क्या हो रहा है या क्या हुआ था उसी के साथ जीना बिल्कुल पसंद नहीं करता, बल्कि रिस्क लेकर कुछ नया करके आने वाले कल को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करते रहते हैं। तो दोस्तों, आप भी सफल लोगों के इन दस आदतों को अपने जीवन में फॉलो करके एक कामयाब सितारे की तरह चमक सकते हैं और अपना फ्यूचर ब्राइट कर सकते हैं। दोस्तों, यह वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं इसी प्रकार के motivational video के साथ। तब तक के लिए take care, bye, thanks for watching.